आज हम बनाने जा रहे हैं street style veg chowmein. Chowmein का नाम सुनते ही मुंह में पानी आ जाता है, है ना? तो चलिए फिर फटाफट से शुरू करते हैं। यहाँ हमने डेढ़ लीटर पानी उबाल लिया है हाई फ्लेम पर। पानी जैसे ही बढ़िया उबल जाएगा हम इसमें डाल देंगे नमक और इसके साथ ही नूडल्स डाल देंगे। नूडल्स को तोड़ना बिल्कुल भी नहीं है, इसी तरीके से छोड़ देना है। किसी भी ब्रांड का आप ये ले सकते हैं। अब जैसे ही पानी में अच्छा उबाल आएगा ये अपने आप इस तरीके से अंदर चले जाएंगे। फ्लेम को रखना है हाई पर। पाँच से सात मिनट हमें इसे अच्छे से उबालना है। अच्छे से उबालने का मतलब ये नहीं है कि एकदम सॉफ्ट और मैशी करना है, नहीं, इसे हमें सिर्फ अस्सी परसेंट ही उबालना है। तो जब ये अच्छे से उबल जाए, आप ऐसे तोड़ के देखिए, हल्का हल्का अगर आपको ये कच्चा लग रहा है तो उस टाइम तक ही इसे उबाल लीजिए। गैस को बंद कर देंगे और इसे छान लेंगे, यानी पानी को अलग कर देंगे और इसे इस तरीके से किसी छलनी में निकाल देंगे। अब इसकी कुकिंग को रोकने के लिए हम इसके ऊपर डाल देंगे ठंडा ठंडा पानी। ठंडा पानी डालने से दो चीज़ें होंगी, एक ये आपस में चिपकेंगे नहीं और दूसरा इसकी कुकिंग भी रुक जाएगी। तो चलिए अब इसे इसी तरीके से साइड में रख देते हैं। और अब कढ़ाई में हम लेते हैं दो चम्मच तेल। हाई फ्लेम रहेगा। हाई फ्लेम पर हम डाल देंगे दो कटी हुई हरी मिर्चें और कुटा हुआ लहसुन हमने इसमें डाल दिया है। दस बीस सेकंड के लिए हाई फ्लेम पर लगातार चलाते हुए हम इसे पका लेंगे। अब इसमें डाल देंगे लंबे लंबे कटे हुए प्याज। एक ही प्याज लिया है मैंने और हाई फ्लेम पर एक मिनट तक प्याज को चलाते हुए पका लेना है। ब्राउन नहीं करना है, ध्यान रखिएगा, एक मिनट के लिए ही पकाना है। अब इसमें हमने गाजर डाल दी है, शिमला मिर्ची डाल दी है और आधा कप पत्ता गोभी भी ले ली है। साथ ही आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर डाल दिया है। लगातार हाई फ्लेम पर इन्हें भी पकाना है एक से दो मिनट के लिए, ज़्यादा नहीं पकाना है, ध्यान रखिएगा। सब्जियों का जो क्रंच है वो बिल्कुल भी नहीं जाना चाहिए। इसे भी हमने पका लिया। अब हम इसमें डाल देंगे नूडल्स। जो नूडल्स हमने बॉईल करके रखे थे, देखिए कैसे खिले खिले हैं। अगर आपको लगे कि नूडल्स चिपक रहे हैं तो थोड़ा सा ठंडा पानी उसके ऊपर और आप छिड़क सकते हैं। दो चम्मच विनेगर डाल देंगे, एक चम्मच रेड चिली सॉस का डाल देंगे। काफ़ी स्पाइसी ये बनकर तैयार होगी, बहुत ज़्यादा स्पाइसी नहीं पसंद है तो ग्रीन चिलीज़ आप स्किप कर सकते हैं। दो चम्मच सोया सॉस डाल दिया है, एक से दो चम्मच आप टोमेटो केचप के डाल सकते हैं। इसके साथ ही एक चम्मच काली मिर्च का पाउडर और साथ ही नमक हम इसमें डालकर सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर देंगे। सब्ज़ी की तरह मिक्स मत कीजिएगा, इस तरीके से स्पैचुला लीजिएगा, एक तरफ एक तरफ फोक लीजिएगा और इसे उठा उठा के मिक्स कीजिएगा। अगर मार्केट में आप देखेंगे तो वहाँ पर कढ़ाई को उछाल उछाल के हाई फ्लेम पर इसे मिक्स किया जाता है, जो घर पर पॉसिबल नहीं हो पाता है, इसीलिए घर पर इसी तरीके से मिक्स कीजिए और फिर गर्मा गर्म चाउमीन को एंजॉय कीजिए। तो कैसी लगी है आपको ये रेसिपी मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताइएगा। वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। जल्द ही मिलेंगे हम अगली रेसिपी के साथ में, तब तक के लिए बाय बाय।